The task barbie में आप सभी का स्वागत है। सारा काम हो गया, अब चलकर नहा लेती हूँ। अगर babuaa उठ गया तो नहाने भी नहीं देगा। निर्मला कपड़े लेकर नहाने के लिए चली जाती है। माँ जी और बाबूजी खेत से आते ही होंगे, उनके आने से पहले मैं जल्दी से नहा लेती हूँ। निर्मला बाथरूम में घुसकर नहाने लगती है। जैसे जैसे गर्मी बढ़ेगी वैसे वैसे पानी गर्म होता जाएगा, इसलिए सुबह ही नहा लेना चाहिए, नहीं तो दोपहर में तो पानी एकदम उबल जाता है। निर्मला जल्दी जल्दी नहाकर बाथरूम से बाहर आ जाती है। नहा तो ली, साड़ी धोकर अभी छत पर डाल देती हूँ, शाम तक सूख जाएगी, नहीं तो बाद का काम बाद में ही होता है। निर्मला साड़ी धोने लगती है। अब तो Neelu neelima अपने कपड़े खुद धो लेती है। चलो ये अच्छी बात है, थोड़ा काम मुझे कम करना पड़ता है। निर्मला साड़ी धोकर छत पर डालने के लिए चली जाती है। बाबूजी से कब का बोला है कि पक्की सीढ़ियाँ बनवा दो, इसमें तो गिरने का भी डर रहता है। हे भगवान, छत पर अभी इतनी धूप है, मई जून में तो हालत खराब हो जाएगी। जल्दी से साड़ी डालकर नीचे चलती हूँ। अब तो मेरे सारे काम हो गए, अब तो मैं एकदम टेंशन फ्री हो गई। निर्मला कपड़े डालकर छत से नीचे आ जाती है। सोची थी कि नहाकर खाना खाऊंगी, लेकिन babuaa खाने दे तब ना, रोने लगा। आ रही हूँ बेटा, आ रही हूँ, मत रो। आ गई बेटा, आ गई मैं। निर्मला babuaa को जल्दी से गोदी में ले लेती है। अरे babuaa का तो पूरा शरीर बुखार से तप रहा है। हे भगवान, अब क्या करूँ? मेरे फोन का रिचार्ज भी खत्म हो गया है, अब फोन कैसे करूँ? ऐसा करती हूँ, घर में ताला लगाकर babuaa को डॉक्टर के पास ले चलती हूँ। निर्मला कमरे में जाकर जल्दी से अपना पर्स लेकर बाहर जाने लगती है। हे भगवान, ऐसा लग रहा है कि babuaa का बुखार बढ़ता ही जा रहा है। निर्मला जल्दी से अपने घर का गेट बंद कर देती है और ताला लगाकर जाने लगती है। जल्दी जल्दी चलती हूँ, बाजार जाने के लिए अभी बस मिल जाएगी। निर्मला जल्दी जल्दी से जाकर बस वाले रास्ते पर खड़ी हो जाती है। बस स्टैंड से बस यहीं पर आएगी, रुक जाती हूँ। थोड़ी देर इंतजार करने के बाद निर्मला बोलती है, हे भगवान, अब क्या करूँ? यहाँ तो कोई गाड़ी भी दिखाई नहीं दे रही। अब बाजार कैसे जाऊँ? babuaa का शरीर और गर्म हो गया है। थोड़ी देर बस का इंतजार कर लेती हूँ, शायद कोई गाड़ी मिल जाए। निर्मला काफी देर तक बस का वेट करती रहती है। पंद्रह बीस मिनट हो गए इंतजार करते करते, लेकिन अभी तक कोई गाड़ी ही नहीं आई। क्या करूं? तभी एक ट्रैक्टर वाला जा रहा होता है। इस ट्रैक्टर वाले को बोलती हूँ, शायद बाजार छोड़ दे। ट्रैक्टर वाले भैया, मुझे बाजार जाना है, क्या आप बाजार की तरफ जा रहे हो?
हाँ, मैं उधर ही जा रहा हूँ, लेकिन बीस रुपए लगेंगे। कोई नहीं, आप बस मुझे बाजार छोड़ दो, मैं पैसे दे दूंगी। फिर घास पर बैठ जाइए। वैसे आपको जाना कहाँ है? मुझे बच्चों वाले हॉस्पिटल में जाना है। ठीक है, मैं आपको वहीं उतार दूंगा, लेकिन तीस रुपए लगेंगे वहाँ उतारने के लिए। ठीक है, मैं पैसे दे दूंगी, लेकिन आप मुझे जल्दी से छोड़ दीजिए। निर्मला जल्दी से ट्रैक्टर पर बैठ जाती है। मैं बैठ गई भैया, आप जल्दी से चलिए। फिर ट्रैक्टर वाला ट्रैक्टर चलाने लगता है। थोड़ी ही देर में गाड़ी बच्चों के हॉस्पिटल के सामने पहुंच जाती है। बहन जी, आपका हॉस्पिटल आ गया है, अब आप उतर जाइए। ठीक है भैया जी, उतर रही हूँ। निर्मला ट्रैक्टर से उतरकर ट्रैक्टर वाले को पैसे देने लगती है। ये लीजिए भैया आपके पैसे। ठीक है बहन जी, अब मैं चलता हूँ। ट्रैक्टर वाला चला जाता है। जल्दी से चलती हूँ, नहीं तो भीड़ हो जाएगी। निर्मला हॉस्पिटल पहुंचकर खाली सीट देखकर वहां पर बैठ जाती है। पता नहीं डॉक्टरानी साहिबा कब तक आएंगी। अभी समय ही क्या हुआ है, सरकारी अस्पताल में सभी डॉक्टर बारह बजे के बाद ही आते हैं। अभी तो बारह बजने में दस मिनट बाकी है। हे भगवान, जल्दी जल्दी मैं फ़ोन भी लाना भूल गई। कंपाउंडर जी, डॉक्टर साहब कब तक आ जाएंगी? आती ही होंगी। तभी डॉक्टर मैडम आ जाती हैं। कंपाउंडर, मेरे पास आज टाइम कम है, मैं कुछ ही बच्चों को देख पाऊंगी, बाकी लोगों को लंच के बाद देखूंगी। ठीक है मैडम, आप बैठिए, मैं एक एक मरीज को अंदर भेजती हूँ। डॉक्टर मैडम अंदर जाकर बैठ जाती हैं। लीलावती जी, आप अंदर जाइए और अपने बच्चे को चेक करवाइए। ठीक है मैडम, मैं जाती हूँ। लीलावती अपने बच्चे को लेकर अंदर चली जाती है। जिन लोगों ने अपना नाम नहीं लिखवाया है, कृपया अपना नाम लिखवा लीजिए। अरे मैं तो अपना नाम लिखवाना भूल ही गई, चलकर जल्दी से लिखवा लेती हूँ। निर्मला खड़ी होकर अपना नाम लिखवाने के लिए चली जाती है। मैडम जी, मेरा नाम भी लिख दीजिए, मेरा नाम निर्मला है। लिख दिया, आप जाकर अपनी सीट पर बैठ जाइए। ठीक है मैडम, मैं जाकर बैठ जाती हूँ, नंबर आए तो मुझे बता देना। निर्मला दोबारा जाकर बैठ जाती है। लीलावती कमरे में से बाहर आ जाती है। अब मेरा बाबू ठीक हो जाएगा, डॉक्टर ने दवाई लिख दी है। राजवंती, आप अंदर जाइए। ठीक है मैडम, मैं जा रही हूँ। राजवंती उठकर अंदर चल देती है। डॉक्टर साहब, मैं आ जाऊँ? हाँ, आप अंदर आकर बैठ जाइए। बोलिए, बच्चे को क्या दिक्कत है? मैडम, कल से इसे बहुत जोरों की बुखार है। अच्छा रुको, मैं अभी चेक करती हूँ। डॉक्टर थर्मामीटर लगाकर बच्चे का बुखार चेक करती है। एक मिनट हो गया है, लाइए थर्मामीटर, देखती हूँ कितना बुखार है।
अरे इसको तो काफी तेज बुखार है, बच्चे को काफी तेज बुखार है। मैं आपको दवा लिख कर देती हूँ, आप मेडिकल से ये ये दवाई ले लेना। डॉक्टर जल्दी से पर्ची पर दवाई लिख देती है। ये लीजिए पर्ची, ये दवाई जो है बच्चों को पानी में घोलकर तीनों टाइम पिला देना। राजवंती पर्ची लेकर कमरे में से बाहर आ जाती है। पायल अंदर जाइए। अरे मेरा नंबर आ गया। पायल जल्दी जल्दी कमरे में चली जाती है। हे भगवान, पता नहीं मेरा नंबर कब आएगा, बबुआ को तो बुखार चढ़े जा रहा है। पायल एक मिनट में ही कमरे में से रोते हुए बाहर आती है।
अरे मेरा बाबू मेरा बाबू मेरा बाबू
तभी तुरंत डॉक्टर बाहर आ जाती है।
मेरा बेटा मेरा बाबू।
आप इसे जल्दी से ले जाकर शहर में भर्ती करवा दीजिए, ये बहुत सीरियस केस है। हाँ मैडम, आप इसे ले जाकर जल्दी से भर्ती करवा दीजिए, मैडम सही कह रही हैं। औरत रोते रोते चली जाती है।
मेरा बेटा।
कंपाउंडर, मैं मीटिंग में जा रही हूँ। मैडम सिर्फ एक मरीज है और देख लीजिए बहुत दूर से आई है। नहीं, मैं बाद में देखूंगी, बहुत अर्जेंट मीटिंग है। डॉक्टर जाने लगती है, तभी निर्मला उठकर डॉक्टर के पीछे आने लगती है। डॉक्टर साहब, डॉक्टर साहब एक मिनट रुक जाइए प्लीज, मेरे बच्चे को देख लीजिए डॉक्टर साहब, कहीं ये भी सीरियस ना हो जाए, प्लीज डॉक्टर साहब देख लीजिए। मैं अभी देख नहीं पाऊंगी, तुम जाओ वहाँ बैठो, मैं भी मीटिंग में से आकर देखती हूँ। इतना बोलकर डॉक्टर चली जाती है। अगर बबुआ को कुछ हो गया तो मैं घर वालों को क्या मुंह दिखाऊंगी। एक मिनट डॉक्टर चेक नहीं कर सकती।
लंच के बाद ही मैडम देखेंगी, आप भी बाहर जाकर कुछ खा लीजिए।
जिसका बेटा बुखार से तप रहा हो उसे भला भूख कहाँ लगेगी।
फिर भी हिम्मत करके कुछ खा पी लीजिए।
इतना बोलकर कंपाउंडर भी उठकर चली जाती है। निर्मला कुर्सी पर बैठकर रोने लगती है। हे माता रानी, मुझसे क्या गलती हो गई जो ये सब देखना पड़ रहा है। पता नहीं लंच कब खत्म होगा और बबुआ का शरीर एकदम तपा जा रहा है। एक घंटे बाद लंच खत्म हो जाता है। गरीबों की सुनने वाला कोई भी नहीं है। सरकारी अस्पताल में तो यही होता है, अस्पताल तो होता है लेकिन डॉक्टर नहीं होते। शाम होने को आई है लेकिन अभी तक डॉक्टर नहीं आए। <laughs> बहन जी टेंशन मत लो, डॉक्टर आती ही होंगी। अंधेरा होने को आया है लेकिन ना तो कंपाउंडर आया है ना तो डॉक्टर। मैं क्या करूं? घर पर भी सब इंतजार कर रहे होंगे, मुझे खोज रहे होंगे। तभी डॉक्टर और कंपाउंडर दोनों साथ में आते हैं। कंपाउंडर जल्दी से इनको अंदर भेजो।
आप जल्दी से अपने बच्चे को दिखा लीजिए, डॉक्टर मैडम को जाना है।
निर्मला बबुआ को लेकर डॉक्टर मैडम के पास जाती है।
मैडम मैं अंदर आ जाऊँ?
हाँ हाँ जल्दी से आकर बैठिए। बोलिए क्या हुआ है इसको?
मैडम इसे सुबह से बहुत तेज बुखार है।
डॉक्टर जल्दी से बबुआ को चेक करती है।
अरे इसे तो बहुत तेज बुखार है, मैं जल्दी से दवा लिख देती हूँ।
डॉक्टर जल्दी से दवाई लिख देती है। ये लो पर्ची और ये दवाई बाहर से ले लेना और तीनों टाइम पिला देना। डॉक्टर जल्दी से उठकर बाहर आ जाती है। डॉक्टर के पीछे निर्मला भी बाहर आ जाती है।
बबुआ तो ठीक हो जाएगा, मैं दवाई ले लेती हूँ।
कंपाउंडर जी ये दवाई कहाँ से लेनी है?
दवा बाहर से खरीदनी होगी।
लेकिन मेरे पास तो पैसे ही नहीं है, मैं तो बस सौ रुपये लेकर आई थी, वो भी बस किराया। सरकारी अस्पताल में तो दवा फ्री मिलती है ना।
मैडम अभी यहाँ पर दवाई ख़त्म है, तो आपको बाहर से ही खरीदनी होगी, आप बाहर से खरीद लीजिए।
मेरे पास तो इतने पैसे भी नहीं है कि अभी ले लूँ, अब जल्दी से घर जाना होगा, नहीं तो बबुआ का बुखार बहुत तेज हो जाएगा। <laughs> जल्दी से जाती हूँ। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching this video. Bye bye.